Students, Digi lessons from the house of Navankur में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा छः विषय सामाजिक विज्ञान की पुस्तक पृथ्वी हमारा आवास के अध्याय आठ, भारत जलवायु वनस्पति तथा वन्य प्राणी भाग दो के प्रश्नों के उत्तरों के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। पहला प्रश्न है, कौन सी पवन भारत में वर्षा लाती है? यह इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? इसका उत्तर है, मानसूनी पवनें भारत में वर्षा लाती हैं। भारत में कृषि वर्षा पर निर्भर है। अच्छे मानसून का मतलब है पर्याप्त वर्षा तथा प्रचुर मात्रा में फसलों का उत्पादन। दूसरा प्रश्न है, भारत के विभिन्न मौसमों के नाम लिखिए। इसका उत्तर है, भारत में चार प्रमुख मौसम होते हैं। पहला है, दिसंबर से फरवरी तक ठंडा मौसम, जिसे हम सर्दी का मौसम कहते हैं। दूसरा है, मार्च से मई तक गर्म मौसम, जिसे हम गर्मी का मौसम कहते हैं। तीसरा है, जून से सितंबर तक दक्षिण पश्चिम मानसून का मौसम, जिसे हम वर्षा ऋतु कहते हैं। चौथा है, अक्टूबर और नवंबर में मानसून के लौटने का मौसम, जिसे हम शरद ऋतु कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक वनस्पति क्या है? इसका उत्तर है, जो घास, झाड़ियाँ तथा पौधे बिना मनुष्य की सहायता से उपजते हैं, उन्हें प्राकृतिक वनस्पति कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की वनस्पतियों के नाम लिखिए। इसका उत्तर है, जलवायु की विभिन्नता के कारण भारत में अलग अलग पांच तरह की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। पहला है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। दूसरा है उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन। तीसरा है कटीली झाड़ियाँ। चौथा है पर्वतीय वन। पांचवा है मैंग्रोव वन।
अगला प्रश्न है, सदाबहार वन तथा पतझड़ वन में क्या अंतर है? इसका उत्तर है, सदाबहार वन और पतझड़ वन में निम्नलिखित अंतर है। पहला है सदाबहार वन। नंबर एक, सदाबहार वन अधिक घने होते हैं और सूर्य का प्रकाश भी जमीन तक नहीं पहुँच पाता है। अब है पतझड़ वन का नंबर एक, पतझड़ वन कम घने होते हैं। दूसरा है सदाबहार वन का, ये वन वर्ष के अलग अलग समय पर अपनी पत्तियाँ गिराते हैं। अब पतझड़ वन का दूसरा पॉइंट है, ये वन वर्ष में एक निश्चित समय पर अपनी पत्तियाँ गिराते हैं। सदाबहार वन का तीसरा पॉइंट है, ये वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ बहुत अधिक वर्षा होती है। पतझड़ वन का तीसरा पॉइंट, ये वन देश के बहुत बड़े भाग में पाए जाते हैं। सदाबहार वन का चौथा पॉइंट है, ये वन अंडमान निकोबार द्वीप समूहों, उत्तरी पूर्वी राज्यों के कुछ भागों तथा पश्चिमी घाट की सक्री में पाए जाते हैं। पतझड़ वन का चौथा पॉइंट है, ये वन मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा तथा महाराष्ट्र के कुछ भागों में पाए जाते हैं। सदाबहार वन का पांचवा पॉइंट है, इन वनों में पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष महोगनी, एबोनी, रोजवुड आदि हैं। पतझड़ वन का पांचवा पॉइंट है, इन वनों में पाए जाने वाले प्रमुख वृक्ष साल, सागौन, पीपल, नीम एवं शीशम है। अगला प्रश्न है, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को सदाबहार वन क्यों कहा जाता है? इसका उत्तर है, ये वन वर्ष के अलग अलग समय पर अपनी पत्तियाँ गिराते हैं, जिसके कारण ये हमेशा हरे भरे दिखाई देते हैं, इसलिए इन वनों को सदाबहार वन कहा जाता है। अब हम सही उत्तर चिन्हित कीजिए। पहला प्रश्न है, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो इसमें तीन विकल्प दिए हुए हैं। पहला है मुंबई, दूसरा है आसनसोल, तीसरा है मौसिनराम। तो इसका सही उत्तर है मौसिनराम। दूसरा है मैंग्रोव वन कहाँ हो सकते हैं? तो इसका इसमें भी तीन विकल्प दिए हुए हैं। पहला है खारे जल में, दूसरा है साफ जल में, तीसरा है प्रदूषित जल में। तो इसका सही उत्तर है खारे जल में। तीसरा है महोगनी एवं रोजवुड वृक्ष पाए जाते हैं। तो इसमें भी तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला है मैंग्रोव वन में, उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन में और तीसरा है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन में। तो इसका सही उत्तर है उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वन। अगला है जंगली बकरी तथा हिम तेंदुए कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका सही, इसमें भी तीन विकल्प दिए हुए हैं। पहला हिमालय क्षेत्र में, दूसरा है प्रायद्वीपीय क्षेत्र में, तीसरा है गिर वन में। तो इसका सही उत्तर है हिमालय क्षेत्र में। अगला विकल्प है दक्षिण पश्चिम मानसून के समय आर्द्र पवनें कहाँ बहती हैं? तो इसके भी तीन विकल्प दिए हुए हैं। पहला है स्थल से समुद्र की ओर, दूसरा है समुद्र से स्थल की ओर और तीसरा है पठार से मैदान की ओर। तो इसका सही उत्तर है समुद्र से स्थल की ओर। अब हम इस पाठ के खाली स्थान के बारे में जानेंगे। पहला खाली स्थान है गर्मी में दिन के समय शुष्क तथा गर्म पवनें चलती हैं, जिन्हें खाली स्थान कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर है लू। दूसरा है आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु में खाली स्थान के मौसम में बहुत अधिक मात्रा में वर्षा होती है। तो दूसरे खाली स्थान में आएगा लौटते मानसून। तीसरा है गुजरात के खाली स्थान वन खाली स्थान का निवास है। तो तीसरे में दो खाली स्थान है, पहले भरेंगे गिर और दूसरा आएगा एशियाई शेरों। इसके बाद चौथा खाली स्थान है, खाली स्थान मैंग्रोव वन की प्रजाति है। तो चौथी खाली स्थान में भरेंगे सुंदरी। पांचवा है खाली स्थान है को मानसून वन भी कहा जाता है। तो पांचवें खाली स्थान में भरेंगे उष्ण कटिबंधीय पतझड़ वन। इसी के साथ आपका अध्याय समाप्त हुआ। धन्यवाद।